नमस्कार दोस्तों, मैं शिवराज dignity के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका फिर से स्वागत करता हूं, जहां हम तैयारी करा रहे हैं आपके paramedical MCQs, MP group five, paramedical BSF SI की और कुछ आरपीएमसी और आरएचएस के संबंधित क्वेश्चंस के बारे में। जो विद्यार्थी या कोई भी जो एमपी से हो या उड़ीसा से हो या यूपी से हो या हमारे राजस्थान से हो, जो मेरी वीडियो देख रहा है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना और शेयर कर देना। अगर आपको जो आरपीएमसी वाले स्टूडेंट है, अगर उनको किसी भी टॉपिक में डाउट होता है, जैसे उनकी एग्ज़ाम 27 मार्च से स्टार्ट होने वाली है और साथ के साथ एक आपका एप्लीकेशन निकला है जिसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन एग्ज़ाम इसमें होगा, उसमें वह विद्यार्थी एग्ज़ाम देंगे जिनके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है, उनको एक एग्ज़ाम क्लियर करके उनको रजिस्ट्रेशन प्राप्त किया जाएगा, जिसके अंक कम से कम 50% अबव होने चाहिए, ठीक है, जिसके क्वेश्चन कम से कम 50% अबव होने चाहिए, उसी को रजिस्ट्रेशन मिलने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। चलते दोस्तों हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, which antigen known as Australian antigen. इनमें से निम्नलिखित में से वो कौन सा एंटीजन है जिसको ऑस्ट्रेलियन एंटीजन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन एंटीजन के नाम से भी जाना जाता है। अब इसको ऑस्ट्रेलियन एंटीजन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि सबसे पहले ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाया गया था, ठीक है। ये जो एंटीजन है, ये जो, जो समस्या है, जो बीमारी है, पहले ऑस्ट्रेलिया के अंदर पता करा गया था, तब जाके कहाँ पे इसका नाम ही इसको रख दिया। जैसे कि बहुत से साइंटिस्ट होते हैं, जैसे कि हम बात करें, जैसे कि हमारा जैसे पेप स्टेन है, ठीक है, पेप स्टेन, उसका पेप पेप निकोलास जो जैसे स्टेन है उसी के नाम पे उसने अपने स्टेन नाम रख दी। वैसे बहुत से साइंटिस्ट है अब जिन्होंने अपनी खोज करी, स्टेन का खोज कराया, कोई इंस्ट्रूमेंट का खोज कराया, कि लैब के किसी डिजीज का खोज करा, वो अपना ही नाम दे देते साइंटिस्ट को, ठीक है। ये ऑस्ट्रेलिया एंटीजन क्यों दिया गया, क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया में इन्वेंट किया गया था, ठीक है। अब इसे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा है जो ऑस्ट्रेलियन एंटीजन है, क्या वो H B S A जी है, क्या वो P twenty four A जी है, क्या वो S C H A जी है और H E S A जी। देखिए एस सी जी, एस और ए जी इनमें से कोई हो नहीं सकता, क्योंकि इसी तरह कोई एंटीजन होता ही नहीं है, ठीक है। बचे हमारा है पी ट्वेंटी फोर और एंटीजन। देखिए जो हमारा पी ट्वेंटी फोर है, पी ट्वेंटी फोर हमारे जो एच आई वी वाला वायरस होता है, ठीक है, जो हमारा एच आई वी वाला वायरस होता है, जिसकी बाहर की कोटिंग बनी होती है, उसकी लेयर को हम बोलते हैं पी ट्वेंटी फोर, ठीक है, जो कि प्रोटीन के द्वारा बनी हुई होती है, प्रोटीन से form by protein which make our H I V virus strong, ठीक है। ये क्या करता है, एच I V virus का बाहर वाला प्रोटीन होता है, उसको हम पी ट्वेंटी फोर नाम से जानते हैं। बचा हमारा आखिरी क्वेश्चन एच बी एस। देखिए एच बी एस का मतलब हो गया हेपेटाइटिस एस ऑस्ट्रेलियन एंटीजन। देखिए एजी का मतलब क्या हो गया, ऑस्ट्रेलियन एंटीजन। अब बात करती है ऑस्ट्रेलियन एंटीजन का मतलब क्या होता है, एचबीएस का मतलब। देखिए एचबीएस का मतलब हो गया हेपेटाइटिस वाली बीमारी, ठीक है। हेपेटाइटिस मतलब लीवर के अंदर इन्फ्लामेशन, लीवर इन्फ्लामेशन, ठीक है। लीवर के अंदर इन्फ्लामेशन होने की वजह से इस तरह की हेपेटाइटिस होती है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ऑस्ट्रेलियन एंटीजन। जिसकी जांच कैसे होती है, सीरम के द्वारा होती है। सीरम कहाँ से प्राप्त होता है, सीरम हमारा सेंट्रीफ्यूज करने के बाद प्राप्त होता है, जो कि जिसमें जो जितने बाकी सारे सेल्स नीचे सेटल डाउन बैठ जाते हैं और बाकी जो ऊपर आ जाते हैं वो अपना सीरम ऊपर आ जाता है। उसको उसका सैंपल लेके कुछ अलग अलग सॉल्यूशन, अलग अलग रिएजेंट को मिक्स करके बायोकेमिस्ट्री मशीन में उसको पिलाया जाता है, फिर हमारे ऑस्ट्रेलियन एंटीजन का पता लगाया जाता है। अब बात करते हैं इसमें सिम्टम क्या आएंगे। सिम्टम इसमें आएंगे वॉमिटिंग, डायरिया और अपना लीवर हल्का सा स्वेलिंग, थोड़ा फूल, फूल जाएगा, ठीक है। डाइजेशन बहुत प्रॉब्लम होगी, मेटाबॉलिक प्रोसीजर है वो बिल्कुल डिसेबल, मतलब एक तरह से बोल सकते हैं पूरा एबनॉर्मलिटी हो जाएगी मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक प्रोसीजर के अंदर, जब अपना ऑस्ट्रेलियन एंटीजन किसी प्राणी के अंदर उपस्थित होगा या किसी के अंदर एंटर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। उससे पहले एक और जरूरी सूचना दे देता हूँ दोस्तों, अगर कोई आरपीएमसी का विद्यार्थी है, आरएचएस का विद्यार्थी वीडियो देख रहा है तो मुझे तुरंत कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि सर हमारे अभी एग्जाम आने वाले हैं, आप चाहो तो उस पर्टिकुलर टॉपिक पर कमेंट कर सकते हो कि सर इस टॉपिक में वीडियो बनाइए, क्यों ये टॉपिक हमें समझ में नहीं आ रहा है, चाहे वह हेमेट का हो चाहे वह पैथो का हो, ठीक है। हेमेट का और पैथो का क्यों क्यों क्योंकि जो हमारे विद्यार्थी है जैसे डीसीएलटी वाले हो गए, ओटी वाले हो गए, ठीक है, उनके कुछ कोर्स हमारे इंटरलिंक्ड है, जैसे कि माइक्रोबायोलॉजी भी डीसीएलटी में भी है, प्लस डीओटीटी भी है, पैथोलॉजी भी अपने डीसीएलटी में भी है और डीओटीटी में भी है, ठीक है। जिससे आपके जितने भी कोर्सेस वाले, जितने निम्न कोर्स है उनमें सबके ये सारे जो जो टॉपिक है सबके अंदर कवर हो जाएंगे, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, neutrophil count is high. Neutrophil की काउंट बहुत ज्यादा हाई हो जाएगी। पहले बात करते हैं न्यूट्रोफिल क्या होता है। न्यूट्रोफिल हमारे डब्ल्यूबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। कैसे पहचानेंगे कि वो डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी के अंदर न्यूट्रोफिल है, वो कणिकाएं शरीर के अंदर प्रेजेंट होती है, जिसको बोलते हैं ग्रेन्युलोसाइट, ग्रेन्युलोसाइट जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कणिकाएं सेल। दो सेल्स होती है डब्ल्यूबीसी के अंदर, कणिकाएं और अकणिकाएं, ग्रेन्युलोसाइट और अग्रेन्युलोसाइट। तो हमारी न्यूट्रोफिल जो प्रेजेंट होती है वो प्रेजेंट होती है एग्रेन्युलोसाइट में। अब बात करते हैं न्यूट्रोफिल हमें कैसे दिखेगा। न्यूट्रोफिल हमें लगभग दो से छह लोब में, ठीक है, इसका जो न्यूक्लियस होगा दो से छह लोब के अंदर हमें दिखाई देगा, जो किससे जुड़ा होगा, क्रोमेटिन थ्रेड से। क्रोमेटिन थ्रेड से ये जो छह लोब से, छह से सात लोब से न्यूक्लियस एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि न्यूट्रोफिल वाली सेल्स है। ठीक है, न्यूट्रोफिल का काम क्या होता है, न्यूट्रोफिल का काम हमारा ये होता है कि वो भक्षण कोशिका का काम करती है। ठीक है, कोई भी बाहर का पैथोजन हमारे अपने बॉडी में एंटर हो जाएगा, एंटीजन एंटर हो जाएगा, तो न्यूट्रोफिल सबसे पहले उठ के आएगा और उन बैक्टीरिया से या उन एंटीजन से फाइटिंग करेगा। कौन सा, न्यूट्रोफिल। अब बात कर रहे हैं, पहले इससे बात कर रहे हैं कि न्यूट्रोफिल हमारी बॉडी में 50 से 60% कवर करता है। ठीक है, जितना भी डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी में सबसे ज्यादा मात्रा, सबसे ज्यादा संख्या है वो न्यूट्रोफिल की है। अब बात करते हैं न्यूट्रोफिल कौन सी स्थिति में ज्यादा बढ़ जाएंगे। ठीक है, न्यूट्रोफिल कौन सी स्थिति में ज्यादा बढ़ जाएंगे, क्या वो एक्यूट बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, क्या वो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया या मेगालोब्लास्टिक है, या नन ऑफ these है। ठीक है, हमारा करेक्ट आंसर है एक्यूट बैक्टीरियल इन्फेक्शन। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हमारे स्किन के ऊपर, ठीक है, लंग्स पे, ठीक है, हमारे लंग्स पे, ठीक है, या नोजल पे, यहाँ पे आके क्या बैठ जाएगा। ये क्या करेगा, इन्फ्लामेशन करेगा बॉडी के अंदर, ठीक है, जिससे निम्न तरह की बीमारियां होगी, जैसे कि खांसी जुकाम, इस तरह से अपना खांसी जुकाम न्यूट्रोफिल होगी, अपनी इम्यून सिस्टम वीक कर देगी, क्योंकि न्यूट्रोफिल ये जो हमें बचाता है इम्यून सिस्टम से, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कौन करता है हमारा न्यूट्रोफिल। ठीक है, अगर हम बाकी ऑप्शन की बात करें, जैसे अदर हमारे ऑप्शन है, अदर ऑप्शन क्या बोलते हैं, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, ठीक है, मतलब खून की कमी हो जाना, मतलब जो हमारा एचबी है, देखिए हीम का मतलब क्या होता है आयरन, और ग्लोबिन का मतलब प्रोटीन। हीम का मतलब आयरन, मतलब आयरन की मात्रा हम बहुत कम खा रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, आयरन की डेफिशिएंसी होगी, और आयरन की डेफिशिएंसी होगी तो एचबी के अंदर प्रॉब्लम आएगी, और एचबी के अंदर प्रॉब्लम आएगी इसका मतलब है हमारे आरबीसी के अंदर भी समस्या आएगी, मतलब बोले जाएगी कि एनीमिया कमी, खून की कमी हो जाएगी, कौन से में, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। ये हमारा मैक्रोसाइटिक एनीमिया में काम आता है। आपने आरबीसी एनडीसीज पढ़ा होगा, उसके अंदर आपने बोला देखा होगा एमसीवी मीन सेल वॉल्यूम, उसके बारे में पढ़ा होगा। माइक्रोसाइटिक तो मतलब 76 से नीचे और 96 मतलब माइक्रोसाइटिक, ठीक है, मतलब हाइपर और हाइपो, हाइपर मतलब ज्यादा, हाइपो मतलब कम। उसी उसी स्थिति में बोल रहे कि आयरन डेफिशिएंसी कमी जो होगी हमारे, वो कब होगी, जब वो नॉर्मल वैल्यू से कम होगी या नॉर्मल वैल्यू से ज्यादा होगी, तब क्या क्या कहलाएगी हमारी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। हम इसको बोल सकते हैं मॉर्फोलॉजी ऑफ आरबीसीज। हमारा जो जो टॉपिक है मॉर्फोलॉजी ऑफ आरबीसीज, उसमें हम क्या पढ़ते हैं, एबनॉर्मलिटी और नॉर्मलिटी, कि आरबीसी नॉर्मल साइज क्या होती है, एबनॉर्मल साइज में क्या होती है, उसके अंदर में हमारा आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया काउंट होता है। ठीक है, हम अगर बात करें मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, इसका मतलब क्या दोस्तों, जहां से हमारे सेल्स बन रहे हैं, हमारे सेल्स कहां से बन रहे हैं, हमारे सेल बोन मेरो से बन रहे हैं, ठीक है, हमारे सेल्स बोन मेरो से बन रहे हैं। सपोज करिए बोन मेरो एक तरह से फैक्ट्री है, ठीक है। अब फैक्ट्री में कोई डिफेक्टिव है, जैसे कि फैक्ट्री की मशीनें काम नहीं कर रही है ठीक से, एम्प्लॉय काम नहीं कर रहे हैं, अगर वो ठीक से प्रोडक्ट नहीं बना रहे तो बाहर भी फैक्ट्री से बाहर प्रोडक्ट भी कैसे निकलेंगे, खराब निकलेंगे, ठीक है। तो वही कहना चाह रहा है, मेगालोब्लास्टिक का मतलब होता है कि जो फैक्ट्री जहाँ से बन रही है वहाँ के ना मशीनें ठीक है, ना वो एम्प्लॉय ठीक है, ना मैन्युफैक्चरिंग ठीक है, उसको हम बोलेंगे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, मतलब वहां से सेल्स के अंदर एबनॉर्मलिटी आएगी, ठीक है। अगर बोन मेरो खराब होगा, फैक्ट्री खराब होगी तो क्या होगा, एबनॉर्मल, हमारा एबनॉर्मल क्या होगा, आरबीसी का लार्ज हो जाएगी, ठीक है। आरबीसी क्या होगी, मोटी हो जाएगी, जो हमारी जो बिल्कुल जो जो शेप होती है आरबीसी बाइकॉनकेव की, उसका डायमीटर ज्यादा बढ़ जाएगा। कौन सी स्थिति में, हमारे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया की वजह से, ठीक है। हमारे जो करेक्ट आंसर था, करेक्ट आंसर हमारा क्या था, एक्यूट बैक्टीरिया इन्फेक्शन। इस स्थिति में हमारी न्यूट्रोफिल ज्यादा काउंट में बढ़ जाती है, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, अगला क्वेश्चन बहुत interesting, the the main the most H B found in adult. देखिए हमारे uh, जब हम पैदा होते अडल्ट तक रहते बूढ़े होते तो उसमें अलग अलग परिवर्तन होता है हमारे एच बी के। जैसे एक बोलते हैं फीटल एच बी, फीटल एच बी मतलब जब भ्रूण के अंदर हो, एम्ब्रायो के अंदर हो, और उस जैसे भ्रूण से बाहर आता है उसके बाद एच बी एस दूसरा चेंज हो जाता है, और हम जो एडल्ट अवस्था में आते हैं उसको ए बोलते हैं, ठीक है, एच बी ए उस अवस्था में। और बूढ़े होंगे तो उसमें एच बी की मात्रा A one, A two, A three changes होती जाएगी। मतलब एच बी को हम बोल सकते हैं शुरू बचपन से लेकर बूढ़े होने तक एच बी की मात्रा या एच बी के फॉर्म्स या टाइप्स अलग अलग चेंज होते रहते हैं। इसमें हमारा क्या बोल रहा है, the the most found in adult, adult के अंदर कौन सा एच बी ज्यादा पाया जाता है, तो वो हमारा एच बी है, एच बी ए, ठीक है, हीमोग्लोबिन अडल्ट। अगर हम बात करें एच बी एफ मतलब हीमोग्लोबिन फीटल, हम ये कब पता लगाते हैं, जब बच्चा भ्रूण के अंदर हो, भ्रूण के अंदर हो तो उसके अंदर उसका एच बी का पता लगा जाता है। अब बात करते हैं भ्रूण के अंदर हम एच बी का पता क्यों लगा रहे हैं, क्या पता कोई उसको अनुवांशिक रोग ना हो, क्या पता उसको एच बी का लेवल पहले से कम ना हो, क्या पता उसको जैसे ही उसको डिलीवरी करी तो माता को खतरा हो सकता है या उस बच्चे को खतरा हो सकता है। ये चीज पहचानने के लिए हम फीटल एचबी की पता लगाते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा है, हमारा करेक्ट आंसर है एच बी ए, ठीक है, हीमोग्लोबिन अडल्ट के अंदर ये मोस्टली एचबी पाया जाता है, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए parasite found in sputum, sputum का मतलब बलगम, ठीक है, जिसकी जांच हम मोस्टली ट्यूबरक्लोसिस मतलब टीबी वाले पेशेंट के लिए ज़्यादा किया जाता है, जो ज़्यादा खांस रहे हैं ना, तो उनका सैंपल बलगम के द्वारा किया जाता है और बल-, बलगम का सैंपल लेके उसकी एक स्लाइड बनाई जाती है। स्लाइड बनाने के बाद अलग अलग स्टेप से, जैसे कि मैंने, अ, स्पुटम का सैंपल लिया, सैंपल लेने के बाद एक स्मेयर बनाई, ठीक है, स्मेयर या तो उसको स्मेयर बना सकते हैं या उसको कवर स्लिप से कवर कर सकते हैं। सपोज करो मैंने उसकी एक स्मेयर बनाई, ठीक है, स्मेयर बनाने के बाद उसको ड्राई किया, ड्राई करने के बाद मैंने उसको हीट किया। अब हीट क्यों कर रहा हूँ? हीट इसलिए कर रहा हूँ कि एक जगह वो बिल्कुल फिक्स हो जाए, जो मटेरियल हमने वहाँ पर स्लाइड का थिन स्मेयर बनाई है वो मटेरियल वहाँ पर बिल्कुल फिक्स हो जाए। फिक्स करने के बाद उसमें अलग अलग रिएजेंट का प्रयोग करूंगा, जैसे कि कार्बन फ्यूजन, ठीक है, कार्बन फ्यूजन के बाद फिर मैं उसको डीकलराइज करूंगा, किससे? एच सी एल से, ठीक है, एच सी एल से करने के बाद मिथाइलिन ब्लू का उसको प्रयोग करूंगा, ठीक है। ये सब प्रयोग करने के बाद हमारे स्लाइड बिल्कुल, अ, पर्पल कलर की दिखेगी। अब बात करते हैं पर्पल कलर दिखने के बाद उसको हाईली माइक्रोस्कोप के अंडर में उसको देखेंगे। हम उसमें देखेंगे अगर कोई पॉजिटिव वाला बैक्टीरिया होगा, ठीक है, जिसको हम माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं, उस तरह का बैक्टीरिया अगर हमें वहां देखने को मिलता है, इसका मतलब पेशेंट क्या है, टीबी के अंदर, मतलब टीबी पॉजिटिव है, इसके अंदर टीबी प्रेजेंट है, वो वो बैक्टीरिया प्रेजेंट है, इसका मतलब उसको टीबी वाले सिम्टम्स है, ठीक है। हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, parasite found in sputum. Sputum के अंदर कौन से पैरासाइट पाए जाते हैं? क्या वो एंटामीबा हिस्टोलाइटिका है, क्या वो स्ट्रोंगिलोइडिस स्टेरोकोलिस हो गया, या पैरागोनिमस वेस्टर्न, वेस्टरमानी हो गया, ठीक है। इन तीनों में से या इन इन तीनों में से क्या वो सारे पैरासाइट पाए जाते हैं? जी हाँ, ये सारे के सारे पैरासाइट स्पुटम में पाए जाते हैं, अलोंग विद एस्केरिस भी इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है। मोस्टली जो पाया जाता है, मोस्टली लगभग पैरागोनिस इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन में मोस्टली लिखा गया है, ठीक है। पैरासाइट फाउंड इन, कौन कौन से पैरासाइट पाए, पाए जाते हैं, तो इसमें तो अपना ऑल ऑफ these, ये सारे पैरासाइट हमारे स्पूटम के अंदर उपस्थित होते हैं। और, और भी खूब सारे बैक्टीरिया, जैसे मैंने बताया आपको ट्यूबर, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, इस तरह के बैक्टीरिया भी इसको क्या काम में लिए जाते हैं, ठीक है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों। चलिए हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और थोड़ा सा हल्का सा कंफ्यूजन जैसे। देखिए ये क्वेश्चन हमारे हेमेटोलॉजी से रिलेटेड है।
ठीक है, ये क्वेश्चन हमारे डेली लाइफ से संबंधित करता है। कैसे? हम लैब में काम कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स में काम कर रहे हैं, सैंपल लेने के बाद, सैंपल लेने के बाद हम उस सैंपल को सबसे पहले कौन से कंटेनर, कौन सी वाइल, किस कलर के अंदर, उसके अंदर कितना अमाउंट एंटीकोगुलेंट होना चाहिए, किसके अंदर उसको एंटर करेंगे, मुझे थायराइड की जांच करनी है तो कौन से वाले वाइल में डालना है, मुझे सीबीसी की जांच करनी है तो कौन सी वाली वाइल में डालना है, इन सभी का पता लगाने के लिए ये वाला क्वेश्चन आपको बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, इसमें क्या पूछा है, एग्जाम्पल ऑफ लिक्विड एंटीकोगुलेंट, जो हमारा एंटीकोगुलेंट है, बहुत बार देखोगे ना सीबीसी वाली जो हमारे एंटीकोगुलेंट है उसके अंदर हल्के हल्की छींटे लगे होते हैं, ईडीटी के जो पर्पल कलर की लेवेंडर वाइल होती है उसके अंदर हल्के हल्के छींटे लगे होते हैं, वो किसके लगे होते हैं हमारे ईडीटी के, ethylene diamine tetra acetic acid. इन ईडीटी के क्या लगे होते हैं, छींटे लगे होते हैं, जो कि क्या करते हैं, क्लोटिंग फॉर्मेशन को वहीं पे रोक देते हैं, कि ब्लड को थक्का बनने से रोक देते हैं। अब इसमें बात कर रहे हैं जो लिक्विड वाला एंटीकोगुलेंट है, इनमें से कौन सा है जो लिक्विड एंटीकोगुलेंट को कहा जाता है, वह हमारा सोडियम सिट्रेट। ठीक है, सोडियम सिट्रेट को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, इसको हम डबल ऑक्सीलेट बोलते हैं, सॉरी डबल ऑक्सीलेट हमारे ऑक्सीलेट को कहा जाता है। पहले हम बात कर रहे थे किसकी, सोडियम सिट्रेट की। सोडियम सिट्रेट क्या होता है, एक तरह से हमारा लिक्विड एंटीकोगुलेंट होता है, जो कि मोस्टली हमारे क्या करता है, ब्लड को क्लोट बनने से बचाता है। ठीक है, ब्लड को क्या करता है, क्लोट बनने से बचाता है, थक्का रखने से बचाता है, इसलिए इसको मोस्टली बहुत बार ब्लड बैंकिंग में या बहुत सी इसका जो इसका जो ढक्कन होता है लगभग व्हाइट या ग्रेइश कलर का होता है। ठीक है, हम अगर बाकी अदर ऑप्शन की बात करें, ठीक है, अगर हम अदर ऑप्शन की बात करें, जैसे जैसे हम बात करते हैं सोडियम फ्लोराइड, दोस्तों सोडियम फ्लोराइड की जो वायल का कलर होता है वो होता है ग्रे कलर का। ठीक है, वो होता है ग्रे कलर की वायल का होता है। उसमें क्या होता है, हम शुगर की जब जांच करते हैं, ठीक है, जैसे मैं शुगर की जांच कर रहा हूँ, फॉस्फेट की फास्फेट की कर रहा हूँ, या पोस्ट खाना खाने की बात कर रहा हूँ, या भूखे पेट कर रहा हूँ, ग्लूकोज की जांच कर रहा हूँ, वो कौन से वाले वायल में लेंगे, सोडियम फ्लोराइड वाली वायल में लेंगे। बात करते हैं कि हम ईडीटी में भी तो ले सकते हैं, ठीक है, हिपेरिन में तो ले सकते हैं। दोस्तों अलग अलग वायल में अलग अलग एंटीकोगुलेंट मिला होता है, जो कि उन पर्टिकुलर ब्लड पे ही रिएक्शन करेगा जिसके लिए वो बनी हुई है। ठीक है, हम बात कर रहे हैं ऑक्सलेट। देखिए मैं बात करता ऑक्सलेट को डबल ऑक्सलेट भी बोला जाता है, ठीक है, डबल ऑक्सलेट भी बोला जाता है, जो कि ये भी बहुत एक्सपेंसिव होती है। अगर इसको ज्यादा दिन तक ब्लड इस वायल के अंदर रखे हुए रहेंगे, ज्यादा दिन तक ऑक्सलेट को ब्लड का उसी के अंदर रहेंगे, तो उसमें क्या होगा, सेल की मॉर्फोलॉजी बिगड़ेगी, सेल हमारे सुकड़ेंगे, और जिस चीज की हम जांच कर रहे हैं उसमें एरर आने की पूरी पूरी संभावना। और एडीटी दोस्तों आई होप सभी लोग जानते होंगे, एडीटी की हम मोस्टली हम सीबीसी की, पीसीवी की या कोई भी प्रोथ्रोम्बिन वाली कोई सी भी जांच होती है वो एडीटी के लिए की जाती है, ठीक है। एडीटी का सैंपल हमें ब्लड ग्रुप लगाना हो या मुझे सीबीसी की जांच करनी हो, मतलब जो एचबी की जांच करनी हो, हमारे सीधा एडीटी के अंदर सभी लोग जानते हैं एडीटी कौन से वाले एंटीकोगुलेंट में आता है, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, preservative used for 24 hour urine sample. देखिए हमने कोई सैंपल लिया, सैंपल को मुझे आज नहीं उसको कल करना है, अगर उसको कल करूंगा तो तब तो सड़ जाएगा। अगर अगर मैंने उसको धूप की यूवी रेज में रख दिया तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फफूंद जम जाएंगे। अगर उन्होंने उसको बाहर उसको कंटेनर को खुला छोड़ दिया तो उसमें क्या होगा, धीरे धीरे से कंटामिनेट होगा, स्मेल आती रहेगी यूरिन की। तो बात कर रहे हैं अगर मैं उसके अंदर कुछ प्रिजर्वेटिव ऐड करूँ, ठीक है, प्रिजर्वेटिव मतलब बोल सकते हैं उसको कुछ समय के लिए वहां पे प्रिजर्व हो सके, ना वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन करें, ना फफूंद जैसी कोई फॉर्मेशन हो या बदबू ना आए, तो मुझे ऐसी क्या चीज ऐड करूंगा जिससे क्या वही स्टेट बना हुआ रहे जो कि उसके जब पेशेंट से उसका सैंपल लिया था वैसी की वैसी स्थिति उसको नॉर्मल स्टेट में बनी रहे। तो उसी का मतलब होता है हमारा प्रिजर्वेटिव स्टेट। प्रिजर्वेटिव अलग अलग तरह के होते हैं, टॉलविन, फॉर्मलिन या अलग अलग तरह के प्रिजर्वेटिव होते हैं, जैसे एसिड वाले एसिड वाले भी होते हैं, ठीक है। इनमें क्या होता है, अलग अलग प्रिजर्वेटिव वो क्या करते हैं, यूरिन को सड़ने से, बैक्टीरियल ग्रोथ होने से, ठीक है, फफूंद बढ़ने से, टर्बिड होने से बचाते कौन, प्रिजर्वेटिव। अब हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है preservative use for 24 hour sample is, 24 घंटे के लिए हम कौन सा वाला प्रिजर्वेटिव का प्रयोग करेंगे। देखिए अगर हमारे ऑप्शन पे ध्यान दें, ठीक से देखिए option, concentrated HCl, glucose, maltose, dextrose. देखिए इन सभी में से आप थोड़ा सा क्वेश्चन देखिए, जो ग्लूकोज, माल्टो, डेक्सट्रोज है, ये सारे के सारे हमारे शुगर से संबंधित है, ठीक है। ये तीनों के तीनों ऑप्शन हमारे शुगर से संबंधित है, तो हमारे तीनों ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ये तो हो नहीं सकते। बचा कौन सा हमारा, कंसंट्रेटेड HCl, ठीक है। ये क्या करेगा, एक तरह से एसिड होता है, ये एसिड क्या करेगा, उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ को, ठीक है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को मतलब उसको उत्पन्न ना होने देने के लिए उसका किसका किसका प्रिजर्वेटिव डालेंगे, कंसंट्रेटेड HCl का प्रिजर्वेटिव डालेंगे, जिससे क्या होगा, उसमें बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। हम बात करते हैं ग्लूकोज और माल्टोज, आपने सुना होगा कार्बोहाइड्रेट के अंदर आता है। अगर हम बात करें डेक्सट्रोज, देखिए डेक्सट्रोज हमारे एंटीकोगुलेंट के अंदर भी होता है, जो कि क्या करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है सेल्स को, ठीक है, सेल्स को न्यूट्रिशन प्रदान करने के काम आता है अपना डेक्सट्रोज नाम का एक लिक्विड आता है, जो कि एंटीकोगुलेंट के अंदर मिला होता है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। Turbid blood colour observe in, turbid मतलब धुंधलापन, ठीक है, टर्बिड का मतलब धुंधलापन। Turbid blood colour observe in, किसके अंदर ऑब्जर्व किया जाता है टर्बिड ब्लड को, ठीक है, टर्बिड ब्लड को किसके अंदर ऑब्जर्व किया जाता है, वह हमारा जॉन्डिस या हिपोलाइबिया, ठीक है, हाइपरलिएमिया या हमारा जॉन्डिस भी हो सकता है। देखिए जॉन्डिस के अंदर क्या होता है, जॉन्डिस के अंदर हमारा आरबीसी इसके अंदर कोई कोई रोल नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर अपना बिलिरुबिन का रोल होता है। उसके अंदर क्या होता है, बिलिरुबिन के अंदर आरबीसी ज्यादा टूटती है, ठीक है। और हाइपरलीमिया में क्या होता है, यहाँ पे लिपिड की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। उसमें क्या होगा, जैसे हम अपना ब्लड लेंगे, ब्लड के अंदर लिपिड की हम जांच कब करेंगे, जब हम उसको सीरम का प्रयोग लेना है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमारा, ब्लड का कलर का ऑब्जर्व करेंगे, तो जाहिर सी बात है हमारा करेक्ट आंसर होगा हीमोलाइसिस, ठीक है। हीमोलाइसिस क्यों होगा, देखिए हीमोलाइसिस का मतलब ये होता है कि ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसीज, ठीक है, ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसी, आरबीसी का टूटना हेमोलाइसिस कहलाता है। अब वहां पे उसके अंदर आरबीसी टूट रही है तो वहां पे क्या, जैसे मैंने किसी वाइल के अंदर सैंपल लिया तो वाइल के अंदर हल्का हल्का धुंधलापन दिखेगा, ठीक है, हल्का हल्का धुंधलापन दिखेगा, रेडिश जैसा दिखेगा, तो किसकी शिकायत है हमारे हेमोलाइसिस की, ठीक है दोस्तों। चलते हैं हमारे अगले और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Which of the following cell in blood has shortest life span, सबसे कम जीवन काल किसका होता है सेल्स में से, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है कि सबसे जो लाइफ स्पेन, जो सब, सब, सबसे ज्यादा कार्यकाल किसका, सबसे कम किसका होता है, क्या वो आरबीसी का है, क्या वो डब्ल्यूबीसी का है, या वो प्लेटलेट का है। तो दोस्तों आप सभी को ध्यान होगा हमारे आरबीसी की जो लाइफ स्पेन है लगभग 120 डेज होती है, ठीक है, 120 दिन हमारे आरबीसी की होती है। बात करते हैं ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट हमने डब्ल्यूबीसी के अंदर आता है, जिसकी लाइफ स्पेन लगभग 41 से 42 डेज होती है, ठीक है। बात करते हैं हमारे प्लेटलेट, प्लेटलेट की या तो हमारी फ्यू आवर्स होती है, या तो फ्यू आवर्स या 24 आवर्स या 2 से 3 दिन, ठीक है, सबसे शॉर्टेस्ट। और बात करते हैं एरिथ्रोसाइट, एरिथ्रोसाइट अपने आरबीसी के अंदर ही काउंट हो गया। देखिए आपको क्वेश्चन का आंसर आराम से पता चल गया होगा, आरबीसी हो नहीं सकता क्योंकि आरबीसी लाइफ स्पैन सबसे ज्यादा होती है 120 दिन की, डब्ल्यूबीसी की 41 से 42 दिन तक होती है। प्लेटलेट की हमारे सबसे शॉर्टेस्ट लाइफ स्पेन होती है, ठीक है, जो कि हर घंटे हर दो, दो तीन दिन में बनती रहती है, ठीक है, मोस्टली फ्यू आवर्स, 24 घंटे से ज्यादा प्लेटलेट हमारे लाइफ शॉर्ट, इसकी जो लाइफ स्पेन होती है सबसे शॉर्टेस्ट होती है 24 घंटे की, जो कि कैसा दिखता है, छोटे छोटे ग्रेनुल्स में दिखते हैं, ठीक है। पीबीएफ की जब हम स्लाइड बनाएंगे, पीबीएफ की स्लाइड में जो प्लेटलेट है बिल्कुल अलग से दिख जाएंगे, बिल्कुल छोटे छोटे, जिसका काम क्या होता है हमारे क्लोटिंग फैक्टर, क्या काम होता है, क्लोटिंग फैक्टर का काम करती है प्लेटलेट, ठीक है, खून का थक्का बनने में मदद करती है प्लेटलेट, जिसकी कितनी लाइफ स्पेन होती है, या तो फ्यू आवर्स होती है, 24 आवर्स होती है, ठीक है। चलते हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है हमारा, देखिए ये हमारा क्वेश्चन है माइक्रोबायोलॉजी से संबंधित, माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी से संबंधित है। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, light chain heavy chain are joint by. देखिए लाइट चेन और हेवी चेन क्या है, देखोगा जो हमारी एंटीबॉडी है उसका स्ट्रक्चर लगभग इस तरह से होता है दोस्तों, ठीक है, इस तरह से उसका स्ट्रक्चर बना हुआ रहता है। अब बात कर रहे हैं जो इनकी जो दीवारें होती है, ठीक है, इनकी जो जैसे जुड़ी होती है वो कौन से बॉन्ड से जुड़ी होती है। क्वेश्चन का मतलब यही है, ये जुड़ी होती है ये कौन से बॉन्ड से जुड़ी होती हो, हुई हुई होती है, ठीक है, तो वो है हमारी, हमारी डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है। डाइसल्फाइड बॉन्ड क्या करती है, इस लाइट चेन को और इस हेवी चेन को, ठीक है, हेवी चेन जो बड़ी वाली है, लाइट चेन छोटी वाली, इनको क्या करता है, इस डाइसल्फाइड बॉन्ड की वजह से ही एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। और एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर होती है हमेशा वाई शेप की होती है, कैसी, वाई शेप की हमारी एंटीबॉडीज की क्या होती है, स्ट्रक्चर बनी हुई रहती है, ठीक है, ये हमारे वाई शेप की बनी रहती है। अब बात कर रहे हैं कि भाई इसके अंदर कौन सी वाली अपने इससे जुड़ी होती है, वो हमारे डाइसल्फाइड बॉन्ड की वजह से लाइट चेन और हेवी चेन दोनों जुड़ी हुई रहती है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की और बहुत ही interesting question, which of the which of the following is an are example of passive agglutination test. देखिए पैसिव एग्लूटिनेशन टेस्ट का मतलब क्या होता है, हम ये टेस्ट जब करते हैं जब किसी बैक्टीरिया का, ठीक है, किसी बैक्टीरिया का हमारी बॉडी के अंदर एंटर हो जाना। अब हमें कैसे पता चलेगा कि बैक्टीरिया कैसे मरेगा, कैसे वो जीवित होगा, कैसे उसकी कॉलोनी बनेगी, हमें कैसे पता चलेगा, ठीक है, और इसके लिए हम कैसे इसकी वैक्सीन बनाएंगे, ठीक है। जैसे हमने बात करी कोरोना की, कोरोना का हमने किसी ने सैंपल लिया, उस पर रिसर्च करी, स्टडी करी, कोरोना का जो वायरस है इस तरह से दिखता है, कांटेदार दिखता है। अब उस पर कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, कौन कौन सी वैक्सीन का उसका प्रयोग कर रहे हैं, हम कैसे पता लगाएंगे कि ये वैक्सीन उस पर कारगर रहेगी या नहीं। वैसे हमारा पैसिव एग्लूटिनेशन टेस्ट है, इसमें हम मोस्टली हमारे कौन सी वीडीआरएल टेस्ट, सिफिलिस का टेस्ट करने के लिए इसको काम में लिया जाता है, ठीक है। तो इसमें कहा जा रहा है इनमें से कौन सा, निम्न में से कौन सा ऐसा आंसर है जो कि पैसिव एग्लूटिनेशन का एग्जाम्पल है, पैसिव एग्लूटिनेशन का एग्जाम्पल है। क्या वो लेटिक्स एग्लूटिनेशन है या हेमेटो एग्लूटिनेशन है या कोएगुलेशन है। दोस्तों ये सारे के सारे, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है, हमारे पैसिव एग्लूटिनेशन का टेस्ट किया जाता है। अब बात करते हैं एग्लूटिनेशन का मतलब क्या होता है। जब हम किसी का सैंपल लेंगे तो किसी टेस्ट ट्यूब में लेंगे, ठीक है, टेस्ट ट्यूब के अंदर कुछ रिएजेंट को मिक्स करेंगे, रिएजेंट के केमिकल को या किसी वैक्सीन को, उनको मिक्स करने के बाद देखेंगे अगर उनके गुच्छे बन रहे हैं, एग्लूटिनेशन का मतलब क्या होता है, अगर उसके अंदर गुच्छे बन रहे हैं, ठीक है, अगर उसमें गुच्छे बन रहे हैं तो पॉजिटिव, नहीं बन रहे तो नेगेटिव।
इसी चीज को पता लगाने के लिए एक्टिव और पैसिव एग्लूटिनेशन का टेस्ट किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया वीडीआर का टेस्ट कर रहा है, ठीक है। वीडीआर का मतलब सिफिलिस का टेस्ट होता है जिसमें सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज से फैलता है। अब मैं इसकी वैक्सीन कैसे बनाऊंगा, कैसे पता चलेगा कि इसके बैक्टीरिया कैसे ग्रो करते हैं, क्या खाते हैं, कितनी कॉलोनी बनाती है, क्या कितनी इसकी लाइफ स्पेन होती है, कौन सी इनके लिए इनको कारगर को खत्म करने के लिए कौन सी एंटीबॉडीज बना सकता हूँ, इन चीज़ों को जांच करने के लिए हम उनकी टेस्ट लगाया जाता है, ठीक है। I hope आप दोस्तों आपको एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। देखिए हमारा क्वेश्चन आ चुका है वीडीआरएल का। वीडीआर का मतलब होता है वेनरियल डिजीज रिसर्च लेबोरेटरी। अब बात करते हैं वीडीआरएल टेस्ट किसके लिए किया जाता है। वीडीआर का टेस्ट हमारे मोस्टली सिफिलिस के लिए किया जाता है। किसके लिए दोस्तों? सिफिलिस। अब सिफिलिस कहाँ से स्प्रेड होता है? ये स्पेशली वुमेन्स में ज्यादा होती है, ठीक है। महिलाओं के अंदर सिफिलिस का टेस्ट किया जाता है। ये कैसे फैलता है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, उसके द्वारा सिफिलिस का टेस्ट, अ, अ, टेस्ट किया जाता है। और टेस्ट का नाम क्या हमारा? VDRL test. अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है? VDRL test is example of. VDRL का टेस्ट किस तरह से किया जाता है, किस मेथड से किया जाता है? क्या वो एग्लूटिनेशन टेस्ट से किया जाता है? नहीं, क्योंकि एग्लूटिनेशन का तो आप मैंने बता दिया पैसिव एग्लूटिनेशन वीडीआरएल को उसके लिए काम में लिया जाता है, ठीक है। क्या फ्लोकुलेशन टेस्ट के लिए, क्या वो इम्यूनोफ्लोरेसेंस के लिए, ऑल ऑफ अबव। देखिए दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर है फ्लोकुलेशन टेस्ट। देखिए फ्लोकुलेशन का मतलब क्या होता है? तैरना, ठीक है। मैंने एंटीजन एंटीबॉडी मिलाया, एक ट्यूब के अंदर एंटीजन एंटीबॉडी मिलाया, अगर वो फ्लोकुलेशन तैर रहा है तो नेगेटिव, अगर उसके अंदर डूब गया इन प्रेसिपिटेटेड फॉर्म, ठीक है, दानेदार फॉर्म में उसके अंदर अगर बैठ गया तो वो क्या कहलाएगा? पॉजिटिव टेस्ट कहलाएगा सिफिलिस के लिए। सिफिलिस का टेस्ट इसी तरह से लगाते हैं फ्लोकुलेशन टेस्ट के द्वारा। अगर वो तैर रहा है, तैर रहा है तो अपना रिजल्ट नेगेटिव है, अगर वो डूब चुका है, प्रेसिपिटेटेड, प्रेसिपिटेट का मतलब हो गया दानेदार जैसे फॉर्म में अगर डूब गया तो इसका मतलब टेस्ट पॉजिटिव वीडीआरएल, इसका मतलब सिफिलिस की उसको शिकायत है, उस महिला को शिकायत है, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? Which of the cell is peripheral blood life shortest span. ये वही क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा घुमा के गया है, ठीक है। आपके क्वेश्चन इसी तरह से घुमा के पूछ सकते हैं कि, अ, जो एमपी ग्रुप 5 paramedical है, paramedical BSF है, आपके क्वेश्चन इसी तरह से पूछ सकते हैं, घुमा के पूछ लिया। जैसे कि मैंने पिछला क्वेश्चन बताया कि शॉर्टेस्ट लाइफ स्पेन किसकी होती है, ठीक है, और इसी में पूछ लिया पेरिफेरल ब्लड जब आप बनाओगे, क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, वो क्वेश्चन भी आपका सेम था, यह क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मतलब हल्का सा चेंज कर दिया, ऊपर नीचे कर दिया। इसमें वही पूछा गया है कि कौन सी जब पीबीएफ बनाएंगे हम, जब किसी स्लाइड बनाएंगे ब्लड की, तो उसकी सबसे जो जितनी भी सेल दिखेगी उसमें सबसे ज्यादा कम शॉर्टेस्ट लाइफ स्पेन किसकी होगी, और शॉर्टेस्ट हमारी होगी प्लेटलेट्स की।
ठीक है, जो प्लेटलेट है उनकी लाइफ स्पेन सबसे ज़्यादा कम होगी, इसलिए इसका क्वेश्चन बना जाता है शॉर्टेस्ट लाइफ स्पेन, अपने पीबीएफ के अंदर। क्वेश्चन वही सेम है, थोड़ा सा आपको घुमा के दिया जाता है। Which is required for arterial blood. देखिए आर्टेरियल ब्लड कैसे लिया जाता है, हमारे सीधी आर्टरीज के अंदर पूरा नीडल इंसर्ट करके आर्टेरियल का ब्लड निकाला जाता है। इसका जांच क्यों करते हैं, हमारे O2 और CO2 का पता लगाने के लिए। ठीक है, ब्लड के अंदर जो गैसेस है, ठीक है, ब्लड के अंदर जो गैसेस है उन गैसेस का पता लगाने के लिए आर्टेरियल ब्लड का प्रयोग में लिया जाता है। अब बात करते हैं उस टेस्ट को लगाने के लिए कौन कौन सा टेस्ट बोलेंगे, डॉक्टर क्या लिखेगा। ये तो नहीं कि सी ओ टू सी ओ टू का पता लगाने के लिए टेस्ट करिए, ये तो नहीं बोलेगा डॉक्टर। डॉक्टर क्या लिखेगा, डॉक्टर लिखेगा ब्लड की प्रोफाइल टेस्ट। ठीक है, ब्लड प्रोफाइल लिखते समझ जाएगा कि इसका मतलब गैसेस, जो ब्लड के अंदर गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है या गैसेस कैसे काम कर रही है, उसका मतलब हमारा आर्टेरियल सैंपल हमें जाके लेना है। अगर हम बाकी ऑप्शन की बात करें कैल्शियम की, तो कैल्शियम का हम सीरम से पता लगा सकते हैं, लिपिड का सीरम से और एलएफटी का भी सीरम के द्वारा पता लगाया जाता है। लेकिन अपने आर्टेरियल का ब्लड जो आर्टरी से निकाला है उस ब्लड के द्वारा ही करेंगे, उसको सीरम के द्वारा नहीं करेंगे। ठीक है, चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन और आज का आखिरी क्वेश्चन। देखिए, the tube use in micro haematocrit method of PCV. देखिए पीसीवी का मतलब होता है पैक्ड सेल वॉल्यूम। ठीक है, पैक्ड सेल वॉल्यूम मतलब पूरा जो होल ब्लड है, होल ब्लड में से अपनी जो इरिथ्रोसाइट की वैल्यू है, ठीक है, जैसे मैंने ये यहाँ पर रख दिया, मैंने इसको सेंट्रीफ्यूज करा, सेंट्रीफ्यूज करने के बाद जो होल ब्लड है, ठीक है, जो होल ब्लड में से इरिथ्रोसाइट की वॉल्यूम कितनी है या इरिथ्रोसाइट की परसेंटेज कितनी है, पीसीवी को हमेशा परसेंटेज में मापा जाता है। अब इसमें पूछ रहा है पूरे ब्लड में से एरिथ्रोसाइट की परसेंटेज कितनी है, वह नापने के लिए हम पीसीवी की जांच करते हैं। पीसीवी जांच क्यों करते हैं? पीसीवी की जांच एनीमिया और पॉलीसाइथीमिया का पता लगाने के लिए किया जाता है। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, the tube use in micro haematocrit method of PCV. देखिए हेमेटोक्राइट को भी पीसीवी बोला जाता है। अभी बोल रहा है कि कौन से ट्यूब के द्वारा, कौन सी ट्यूब के द्वारा पीसीवी का टेस्ट किया जाता है। क्या वो विंट्रोब है, क्या वो वेस्टर्न ग्रेन है, क्या वो खांस ट्यूब है, क्या वो कैपिलरी ट्यूब है। तो सभी के ध्यान है दोस्तों, यह हमारा करेक्ट ऑप्शन है हमारा विंट्रोब ट्यूब से। देखिए विंट्रोब ट्यूब से हम ईएसआर का पता भी लगाया जा सकता है, प्लस पीसीवी का भी पता लगाया जा सकता है। ठीक है, और ईएसआर के अंदर हमारी दोनों मेथड है, विंट्रोब और वेस्टर्न ग्रेन के द्वारा ईएसआर का पता लगाया जा सकता है। ईएसआर का क्यों? ईएसआर का इन्फ्लामेशन पता लगाने के लिए, इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन का पता लगाने के लिए ईएसआर का टेस्ट लगाते हैं, जिसमें विंट्रोब ट्यूब और वेस्टर्न ट्यूब का पता लगाया जाता है।
और अगर पीसीवी की बात करें तो विंट्रोब ट्यूब का दोनों काम है, ये पीसीवी की भी जांच कर सकता है प्लस ईएसआर की भी जांच कर सकता है। अगर हम बाकी ऑप्शन पे बात करें, जैसे खांस ट्यूब है, खांस ट्यूब हमें जब एक तरह से ट्यूब जैसी होती है, ग्लास ट्यूब जैसी होती है, जिसमें सीरम का सैंपल लेके उसमें टेस्ट किया जाता है। और कैपिलरी ट्यूब आपको दोस्तों सभी को ध्यान होगा, इसमें आपका ब्लीडिंग टाइम का पता लगाया जाता है, सॉरी क्लोटिंग टाइम का पता लगाता है, ठीक है। क्लोटिंग टाइम का पता लगाने के बिल्कुल एक ट्रांसपेरेंट ट्यूब होती है, उसमें आपको प्रिक करने के बाद उसमें ब्लड सक होगा, उसको कुछ समय बाद उसको कट करेंगे, अगर वो सूख गया तो क्लोटिंग टाइम नोट कर लेंगे, अगर फिर भी नहीं सूखा इसका मतलब ब्लीडिंग डिसऑर्डर होने की संभावना है, ठीक है। I hope दोस्तों आपको इस सेशन बहुत पसंद आएगा। अगर आपको इस सेशन पसंद आए तो अपने जितने भी भाई बहन दोस्त जितने भी जो तैयारी कर रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.